अब आते हैं ललता तृषती पर दोनों ही ललता सहसे नाम हो या ललता तृषती हो ये दोनों ही ब्रह्मोंड पुरान से लिये गए हैं और हाइगरीव भगवान जो कि विश्णुमातार हैं और हाईकरी भगवान और अगस्ती मुनी, इनके बीच की ये सम्भाध है, और हाईकरी भगवान ने अगस्ती को अगस्त महामुनी को लिल्ता सरस्तनाम दिया, लेकिन इस करने के बाद भी अगस्त महामुनी को एक साटिसफाक्षन, एक संतोष जैसा प्राप्त नहीं हूँ, उन्होंने कहा कि गुरुदेव, मुझे ऐसा लगता है कि कुछ और कमी है, शायद आप ने पुरी तरह से मुझे सब कुस दिया नहीं है, तो कुछ और भी गुई है क्या, तो गुरुदेव ने सोचा क्या करूं, गुरुदेव ने फिर ध्यान किया है गुरि भगवान ने, औ यह दोनों प्रकट हुए और दोनों ने कहा कि तुम अगस्त मनी को अब इसमें गुयतम बात क्या है जो ललता क्रिपुर सुंदरी के जो पंदर शाकशरी मंत्र है उनके ही पीजाकशरों पर यह पूरी त्रिशती बनाई गई है तो अब प्रशनी यह उठता है कि अगर हमें दिक्षा नहीं मिली तो क्या हम नहीं यह कर सकते नहीं ऐसी बात नहीं है आप कर सकते हो बिलकुल घबराने की जरूरत नहीं है मैं छोटी उमर से करती आ रही हूँ और बहुत लोगों को दिया है और लोगों को इससे फाइदा ही हुआ है अब क्या फल होता है जो ललता सहसनाम का फलशुती है वही इसका फल है आपके उपर यदि कोई तंत्रबादा है वो निकल जाएगी भूत प्रेत पिशाच आपको परिशान करते हैं वो निकल जाएगे लेकिन इन दोनों के लिए एक शर्थ जरूर होती है ललता त्रिशती कि जब आप साधना करोगे या चैंटिंग करोगे नौन वेज खाना बंद कर देना प्लीज अंडा तक भी अंडा, मचली, मतन कोई भी प्रकार का मास बंद कर दो यदि आपके अंदर कोई शराब इत्यादी की आदत है हर प्रकार का शराब उसको आप बंद कर दो आपके अंदर थोड़ी विचार वाली यदि आदते हैं तो उनको आप बंद कर दो ये तीन नियम आप एकदम कड़काई से पालोगे तो तंत्र बाधा और भूत प्रेत की बाधा भी दूरो जाती है